नमस्कार दोस्तों, MPN Academy में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। प्रस्तुत है weekly current affairs test series. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग 16 से लेकर 23 जून 2022 तक के समसामयिक घटनाक्रम पर आधारित 30 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को व्याख्या के साथ हल करेंगे। Friends, the English edition of this video along with its PDF with full description in English is available on MPN Academy app. The course name is 68th BPSC Current Affairs course in English. पहला प्रश्न है, वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक 2022 में दुनिया के रहने हेतु सबसे अच्छा शहर कौन है? सही जवाब है option number A, Vienna. The Economist magazine द्वारा जारी इस वार्षिक सूची में ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना शीर्ष पर रहा। इस सूची में भारत समेत दक्षिणी एशियाई देशों का प्रदर्शन बहुत ही निराशाजनक रहा। कुल 140 शहरों की सूची में देश की राजधानी दिल्ली 112वें पोजीशन पर रहा, जबकि मुंबई 117वें पोजीशन पर रहा। इस सूची में सबसे नीचे सीरिया की राजधानी दमिश्क को रखा गया है। सूची में डेनमार्क का कोपेनहेगन दूसरे स्थान पर और स्विट्जरलैंड का ज्यूरिख तीसरे स्थान पर रहा। हाल ही में चर्चा में रहा केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर। यह दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। लोकतक झील, जो कि पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है, पर स्थित यह उद्यान मणिपुर के नृत्य करने वाले हिरन सांगई का अंतिम प्राकृतिक आवास है। 1950 के दशक में यह हिरन देश में विलुप्त हो गए थे। बाद में इसे मणिपुर में फिर से खोजा गया। न्यूज में क्यों है? इस उद्यान के निवासी स्थल के स्थानांतरण का विरोध कर रहे हैं। लोगों का तर्क है कि प्रस्तावित स्थल का लुप्त प्राय हिरणों को बचाने के प्रयास से कोई संबंध नहीं है। इजराइल ने भारत के किस राज्य के साथ क्षमता निर्माण और एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन हेतु एक संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किए हैं? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, हरियाणा। इस समझौते के तहत इजराइल अपनी सबसे उन्नत और अत्याधुनिक जल प्रौद्योगिकियों, विशेषज्ञता और जानकारी को हरियाणा सरकार के साथ साझा करेगा। इस संयुक्त घोषणा के माध्यम से इजराइल और हरियाणा सरकार जल प्रबंधन क्षेत्रों में मौजूदा संबंधों को मजबूत करने, क्षेत्र में सार्वजनिक स्वास्थ्य में सुधार और हरियाणा में सार्वजनिक जल क्षेत्रों में जल संसाधनों को संरक्षित करने का प्रयास करेगी। किस देश के खुब्सगुल झील राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, मंगोलिया। यह निर्णय फ्रांस के पेरिस में International Coordinating Council of Man and Biosphere Programme के 34वें सत्र के दौरान लिया गया।
यह झील उत्तरी मंगोलियाई प्रांत खुब्सगुल में रूस की सीमा के पास स्थित है। यह मंगोलिया के मीठे पानी का 70 प्रतिशत स्रोत है तथा समुद्र तल से लगभग 1645 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसकी लंबाई जो है वो है 135 किलोमीटर और गहराई है दो सौ बासठ किलोमीटर। क्षेत्रफल की दृष्टि से यह मंगोलिया की दूसरी सबसे बड़ी झील है तथा रूस में स्थित बैकाल झील से लगभग 200 किलोमीटर पश्चिम में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या थी? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, मानवता के लिए योग। विश्व स्तर पर सर्वप्रथम वर्ष 2015 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन किया गया था। 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के उनहत्तरवें सत्र के दौरान एक प्रस्ताव पारित करके 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय यानी विश्व योग दिवस के रूप में मनाए जाने के लिए मान्यता दी गई थी। आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 योगा फॉर ह्यूमैनिटी यानी मानवता के लिए योग थीम पर आधारित है। पांचवीं शताब्दी से भारत में प्रचलित योग तन और मन दोनों को स्वस्थ रखने में फायदेमंद रहा है। जो छात्र इस YouTube चैनल पर जारी सभी Current Affairs वीडियोस की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं उनके लिए यहाँ जानकारी दी जा रही है। सबसे पहले आइए समझते हैं कि आपको MPN Academy Current Affairs PDFs की आवश्यकता क्यों है। MPN Academy PDFs ही क्यों? दोस्तों, हमने करके दिखाया है। पिछले तीन वर्षों में चार महत्वपूर्ण एग्जाम्स हुए हैं और उसमें MPN Academy का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, आइए आपको दिखाते हैं। छियासठवीं BPSC Prelims का एग्जाम हुआ था 2020 में 27 दिसंबर को, जिसमें से 41 प्रश्न पूछे गए थे Current Affairs सेक्शन से। 36 प्रश्न टैली हुआ है MPN Academy पीडीएफ से। परफॉर्मेंस कितना रहा? सतासी दशमलव आठ शून्य प्रतिशत। दो हज़ार इक्कीस में BPSC द्वारा कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया गया था, तो हमने सेकेंड बेस्ट एग्जाम को लिया है Bihar SI Prelims exam 2021। Shift one और शिफ्ट टू दोनों मिला करके 36 Current Affairs से क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें से 31 टैली हुआ है MPN Academy पीडीएफ से। परफॉर्मेंस रहा छियासी दशमलव एक एक प्रतिशत। यह एग्जाम 26 दिसंबर को हुआ था। 2022 में दो परीक्षा हुई है, एक परीक्षा तो रद्द हो गई है, कैंसिल हो गई है पेपर लीक के कारण से। सड़सठवीं BPSC पीटी परीक्षा 2022 8 मई को यह एग्जाम हुआ था, जिसमें से 30 प्रश्न Current Affairs सेक्शन से पूछे गए थे, 26 टैली हुआ है MPN Academy पीडीएफ से। परफॉर्मेंस रहा है छियासी दशमलव सात सात प्रतिशत। अभी रिसेंटली BPSC सीडीपीओ प्रारंभिक परीक्षा हुई है 15 मई को, जिसमें 35 Current Affairs सेक्शन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, 30 प्रश्न टैली हुआ है MPN Academy पीडीएफ से। परफॉर्मेंस रहा है पचासी दशमलव सात एक प्रतिशत। तो आपने देखा कि किस प्रकार से पिछले चार परीक्षा में पचासी प्रतिशत से ज्यादा प्रश्न MPN Academy Current Affairs PDF से टैली हुआ है। दोस्तों, इन सारे एग्जाम्स में पूछे गए Current Affairs क्वेश्चन और MPN Academy में कहां से टैली हुआ है, पूरे प्रमाण के साथ वीडियो यूट्यूब पे भी मिल जाएगी और Telegram पे भी मिल जाएगी। Telegram पे सर्च करेंगे MPN Academy और इस प्रकार से ये लोगो दिखेगा, वहां पर आप ज्वाइन कर लेंगे। दोस्तों, यदि आप सड़सठवीं BPSC Prelims का री एग्जाम देने वाले हैं या अड़सठवीं BPSC Prelims का एग्जाम देने वाले हैं तो आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए। इससे आपको Current Affairs सेक्शन में रिसेंट ईयर्स में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पैटर्न का पता चलेगा। साथ ही साथ MPN Academy PDFs को कैसे इस्तेमाल आपको करना है ये भी पता चलेगा। आइए अब चर्चा करते हैं कि इन पीडीएफ कोर्स में किस प्रकार की सामग्री मिलेगी आपको। दोस्तों, सड़सठवीं BPSC और अड़सठवीं BPSC दोनों का कोर्स उपलब्ध है Current Affairs का। इन Current Affairs के साल भर के कंटेंट को रिवाइज करने में आपको केवल 18 घंटे का समय लगेगा। कैसे? देखिए, तीन प्रकार के कंटेंट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। साप्ताहिक current affair test series MCQs format में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल का। इसमें आपको 50 पीडीएफ मिलेगा साल भर में। एक महीने में चार पीडीएफ मिलती है तो 12 महीने का 48 पीडीएफ हो गया, एक इकोनॉमिक सर्वे और एक बजट, कुल मिला के 50 पीडीएफ। एक पीडीएफ को रिवाइज करने में आपको 6 मिनट का समय लगेगा, तो कुल 5 घंटे में आप इन weekly current affair test series को अच्छे से रिवाइज कर पाएंगे। सेकेंड नंबर पे है मासिक current affairs, monthly current affairs short notes में। ये आपको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल का मिलेगा। 12 महीने का 12 पीडीएफ, एक पीडीएफ को रिवाइज करने में लगभग आधा घंटा का समय लगेगा, तो कुल 6 घंटे में आप इसे भी समाप्त कर देंगे। थर्ड नंबर का कंटेंट है वो है Bihar monthly current affairs, Bihar मासिक Current Affairs. इसमें एमसीक्यूज भी मिलेगी और शॉर्ट नोट्स भी मिलेगी। इसमें 14 पीडीएफ मिलेंगे, 12 महीने के 12 पीडीएफ, एक इकोनॉमिक सर्वे और एक बजट। एक पीडीएफ को रिवाइज करने में लगभग 30 मिनट का समय लगेगा, तो कुल 7 घंटे में इसे भी आप रिवाइज कर लेंगे। तो कुल 18 घंटे में आप एक साल भर के कंटेंट को रिवाइज कर लेंगे। ध्यान में रखिएगा कि सड़सठवीं BPSC का जो एग्जाम है वो काफ़ी डिले हो गया है। इसे आपको नवंबर 2020 से स्टडी करना है और एग्जाम डेट से जस्ट एक महीने पहले तक, तो लगभग डेढ़ साल का कंटेंट आपको स्टडी करना है इसमें। तो लगभग आपको 25 घंटे का समय लगेगा, एक बार आप रिवाइज कर पाएंगे। यदि एग्जाम से पहले 5 से 6 बार आप रिवाइज कर लेंगे तो आपका परफॉर्मेंस आश्चर्यजनक तरीके से बढ़ जाएगा। अड़सठवीं BPSC के लिए कंटेंट जनवरी 2022 से दिया जा रहा है। दोस्तों, आपको ये पीडीएफ मिलेगा कैसे? आपको MPN Academy app download करना है जो कि गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। आप MPN Academy सर्च कीजिए, वहां पर आपको ये लोगो दिख जाएगा। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद सबसे नीचे देखेंगे तो स्टोर सेक्शन मिलेगा आपको ऐप पर, वहां पर क्लिक कीजिए और सड़सठवीं या अड़सठवीं BPSC Current Affairs का कोर्स सेलेक्ट कीजिए। जैसे उसे सेलेक्ट करेंगे तो वहां पर आपको पेमेंट का लिंक मिल जाएगा। बहुत ही रिजनेबल प्राइस पर ये सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। शुल्क का भुगतान करें और सभी पीडीएफ आपको कंटेंट सेक्शन में वहां पर उपलब्ध हो जाएगा। किस राज्य में एन्नम एजुथम योजना को लॉन्च किया गया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु में। यह योजना कोविड नाइन्टीन महामारी के परिणाम स्वरूप 8 वर्ष से कम आयु के छात्रों के बीच अधिगम के अंतर को कम करने के उद्देश्य से शुरू की गई है। इसका उद्देश्य वर्ष 2025 तक मूलभूत संख्यात्मकता यानी फाउंडेशनल न्यूमरेसी और साक्षरता यानी लिटरेसी सुनिश्चित करना है।
योजना के तहत शिक्षा विभाग सीखने के बीच के अंतर का आकलन करने और उसे समाप्त करने के लिए कक्षा एक से तीन तक के छात्रों को कार्य पुस्तिका वितरित करेगा। इस पहल के तहत बच्चों को तीन विषयों तमिल, अंग्रेजी और गणित में प्रशिक्षित किया जाएगा। हाल ही में चर्चा में रही पारा नदी किस नदी की एक सहायक नदी है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, चंबल नदी। पारा नदी को पार्वती के नाम से भी जाना जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा। यह नदी विंध्याचल की पश्चिमी श्रेणियों से निकलकर ग्वालियर प्रदेश में बहती हुई सिंध या काली सिंध में मिल जाती है। यह नदी राजस्थान व मध्य प्रदेश की सीमा बनाते हुए बारां जिले में राजस्थान में प्रवेश करती है तथा बाड़ा व कोटा जिले में बहने के बाद पाली गांव, जो कि सवाई माधोपुर के नज़दीक है, चंबल नदी में मिल जाती है। न्यूज में क्यों है? मध्य प्रदेश सरकार ने चंबल और उसकी सहायक पार्वती नदी से संबद्ध पांच हिस्से के दो सौ बिरानवे हेक्टेयर क्षेत्र में खनन गतिविधियों का प्रस्ताव दिया है। ध्यान में रखिएगा कि दो हज़ार छह से राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य में रेत के खनन पर प्रतिबंध लगा हुआ है। चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड दो हज़ार बाईस का आयोजन किस भारतीय राज्य में किया जाएगा? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, तमिलनाडु में। यह 28 जुलाई से 10 अगस्त तक होगा। वर्ष 1927 से आयोजित इस प्रतिष्ठित प्रतियोगिता की मेजबानी भारत में पहली बार और 30 साल के बाद एशिया में हो रही है। एक सौ बिरानवे देशों के भाग लेने के साथ यह किसी भी शतरंज ओलंपियाड में सबसे बड़ी भागीदारी होगी। यह कार्यक्रम मूल रूप से रूस में आयोजित होने वाला था, लेकिन यूक्रेन के आक्रमण के बाद फीडे वहां से हट गया। यह स्थल मध्य चेन्नई से 60 किलोमीटर दक्षिण में Sheraton Mahabalipuram resort and convention centre द्वारा फोर पॉइंट्स होगा। यह ममल्लापुर में स्थित है, जो भारत के प्रसिद्ध पर्यटक स्थलों में से एक है। तो ऑप्शन में यदि चेन्नई भी रहे शहर का नाम तो वो भी सही है, चेन्नई के पास का ही शहर है। भारतीय महिला सैनिकों ने किस देश के उलान बटार में चार दिवसीय महिला शांति और सुरक्षा सेमिनार में भाग लिया? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, मंगोलिया। कार्यक्रम की शुरुआत 16 जून को हुई और इसे मंगोलिया के राष्ट्रपति उखना खरेलसुख के मार्गदर्शन में आयोजित किया गया। उखना खरेलसुख ने उद्घाटन भाषण में कहा कि उनका देश संयुक्त राष्ट्र के शांति अभियानों में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ावा देगा। केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री किरण रिजिजू ने 17 जून को भारतीय समुदाय से बातचीत की। वे भारत से भगवान बुद्ध के संबंधित चार पवित्र अवशेषों को लेकर 13 जून को उलान बटार पहुंचे थे। किस राज्य के गांवों में देश की पहली बालिका पंचायत शुरू की गई है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, गुजरात। बालिका पंचायत की अनूठी पहल का गुजरात के कच्छ जिले के चार गांव कुनरिया, मास्का मोटा गिया, वाडासर और कुकमा गांव में इस पंचायत की शुरुआत की गई है। इसकी जिम्मेदारी 11 से 21 साल की उम्र की बालिकाओं को दी जाती है। 20 वर्षीय उर्मी अहीर को बालिका पंचायत का सरपंच बनाया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य बालिकाओं को सामाजिक और राजनीतिक विकास को बढ़ावा देना और समाज में मौजूद कुरीतियों को दूर कर उनके समस्याओं का समाधान करना है। यह बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत महिला एवं बाल विकास कल्याण गुजरात सरकार की अनोखी पहल है। हाल ही में चर्चा में रहा नोंगखिल्लम वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, मेघालय में। यह अभ्यारण्य मेघालय के री भोई जिले में लेलांड गांव के पास स्थित है। यह उनतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यह वन्यजीव अभ्यारण्य बंगाल टाइगर, चीता, काला भालू और हॉर्नबिल पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। अभ्यारण्य पूर्वी हिमालयी वैश्विक जैव विविधता हॉटस्पॉट में आता है। न्यूज में क्यों है? वैज्ञानिकों ने अभ्यारण्य के पास बैम्बू ड्वेलिंग बैट, चमगादड़ की एक नई प्रजाति की खोज की है। भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट किस शहर में स्थापित की जाएगी? सही जवाब है option number D, Hyderabad. Telangana सरकार ने हैदराबाद में भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट स्थापित करने हेतु बेंगलुरु बेस्ड इलेस्ट के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। यह डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट चौबीस हजार करोड़ रुपए के निवेश से स्थापित की जाएगी, जिसे इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन प्रोग्राम के तहत स्थापित किया जाएगा। तेलंगाना में डिस्प्ले फैब स्थापित करने से भारत अमेरिका, चीन और जापान जैसे देशों के साथ वैश्विक मानचित्र पर आ जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा पौधा किस देश में खोजा गया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ऑस्ट्रेलिया। इस पौधे का नाम पॉइजोडोनिया ऑस्ट्रेलिस है, जो एक प्रकार की रिबन वीड यानी समुद्री घास है। तस्वीर में देखिए, जिसे ऑस्ट्रेलिया के तट पर खोजा गया है। माना जा रहा है कि वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के समुद्र तट पर 4500 साल पूर्व से किसी एकल बीज से समुद्री घास उगी होगी। जिस जगह पर यह पौधा पाया गया है उसे शार्क बे यानी शार्क खाड़ी कहा जाता है, जो एक विश्व धरोहर क्षेत्र है। यह पौधा बढ़ते बढ़ते 180 किलोमीटर की लंबाई तक जा पहुंचा है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों में अर्धशतक लगाने वाले सबसे उम्र दराज भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? सही जवाब है option number B, Dinesh Karthik. सैंतीस साल और सोलह दिनों में कार्तिक महेंद्र सिंह धोनी से आगे निकल गए, जिन्होंने 2018 में 36 साल और दो सौ उनतीस दिनों में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 28 गेंदों में नाबाद बावन रनों की पारी खेली थी। कार्तिक ने राजकोट टी ट्वेंटी में टीम इंडिया के लिए शानदार प्रदर्शन करते हुए 27 गेंदों में 55 रन बनाए। इसके साथ साथ कार्तिक का दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी मैचों में यह पहला अर्धशतक रहा, यानी कि दिनेश कार्तिक ने भी दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ ही बनाया है और महेंद्र सिंह धोनी ने भी दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ ही रन बनाए थे। भारतीय प्रेस परिषद पीसीआई के अध्यक्ष पद के लिए किसे चुना गया है? सही जवाब है option number D, रंजना प्रकाश देसाई। उच्चतम न्यायालय की पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई ने जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग की हाल ही में अध्यक्षता की है, जिसका गठन केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा क्षेत्रों का परिसीमन करने के लिए किया गया था। पीसीआई अध्यक्ष का पद नवंबर 2021 से खाली पड़ा था, जब सेवानिवृत्त जस्टिस चंद्रमौली कुमार प्रसाद का कार्यकाल पूरा हो गया था और उन्होंने पद को छोड़ दिया था। बिम्स्टेक प्रौद्योगिकी हस्तांतरण केंद्र की स्थापना किस शहर में की जाएगी? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कोलंबो। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कोलंबो में बिम्स्टेक प्रौद्योगिकी हस्तांतरण केंद्र की स्थापना के लिए भारत द्वारा एक एमओयू को मंजूरी दी है। श्रीलंका के कोलंबो में 30 मार्च 2022 को आयोजित पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन के दौरान बिम्स्टेक के सदस्य देशों द्वारा इस बारे में हस्ताक्षर किए गए थे। तो बिम्स्टेक के सदस्य देश कौन-कौन से हैं? ये हैं भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड और Sri Lanka. BIMSTEC technology transfer facility का मुख्य उद्देश्य प्रौद्योगिकियों के हस्तांतरण, अनुभवों को साझा करने और क्षमता निर्माण को बढ़ावा देकर बिम्स्टेक सदस्य देशों के बीच समन्वय एवं सहयोग को मजबूत करना है। बिम्स्टेक का मुख्यालय बांग्लादेश की राजधानी ढाका में है। संयुक्त राष्ट्र का अवर महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? सही जवाब है option number C, Rabab Fatima. UN महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने संयुक्त राष्ट्र में बांग्लादेश की स्थायी प्रतिनिधि राजदूत रबाब फातिमा की नियुक्ति की घोषणा की है। ये जमैका के कर्टेने रेट्रे की जगह लेंगी, जिन्हें शेफ डी कैबिनेट के रूप में नियुक्त किया गया था। राजदूत रबाब फातिमा इस पद पर नियुक्त होने वाली बांग्लादेश की पहली महिला राजनयिक हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति के वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही जवाब है option number B, Aarti Prabhakar. ये एरिक लैंडर की जगह लेंगी, जिन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान अपने कर्मचारियों को धमकाने और शत्रुतापूर्ण कार्य वातावरण बनाने की बात स्वीकार करने के बाद इनकी नियुक्ति के नौ महीने के बाद भूमिका छोड़ दी थी। आरती का जन्म भारत में हुआ था, जबकि इनका पालन पोषण टेक्सास में हुआ है। इन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से पीएचडी पूरी की है। तो यह है डॉक्टर आरती प्रभाकर। किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने गटर यानी सेप्टिक टैंक की सफाई करने वाले एक खास तरह के रोबोट का विकास किया है? सही जवाब है option number D, IIT Madras. इस रोबोट के कारण सफाई कर्मियों को सेप्टिक टैंक में नहीं उतरना पड़ेगा। इस रोबोट की मदद से मैला ढोने का काम आसान किया गया है। अब गटर में गंदगी को साफ करने के लिए किसी भी इंसान को जाने की जरूरत नहीं है। सेप्टिक टैंक में उतरने के दौरान सफाई कर्मियों की मौत हो जाती है। फुजियान नाम से अपना तीसरा विमान वाहक पोत किस देश ने लॉन्च किया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, चीन ने। यह विमान वाहक पोत सबसे उन्नत एवं पहला पूरी तरह से घरेलू रूप से निर्मित नौसैनिक पोत है। इसे शंघाई के जियांगान शिपयार्ड में एक संक्षिप्त समारोह में लॉन्च किया गया था। यह पहला घरेलू डिजाइन एवं निर्मित कैटापल्ट विमान वाहक पोत है। One nation one ration card कार्यक्रम से जुड़ने वाला देश का अंतिम राज्य कौन बन गया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, असम।
Assam one nation one ration card लागू करने वाला छत्तीसवां राज्य या केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। इसके साथ ही देश का ओ एन ओ आर सी कार्यक्रम पूरे देश में लागू हो गया है। इसका क्रियान्वयन अगस्त 2019 में शुरू किया गया था। इसे राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत कवर किए गए लाभार्थी अपनी पसंद के किसी भी electronic point of sale device lace ration की दुकानों से सब्सिडी वाले खाद्यान्न का अपना कोटा प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के साथ अपने मौजूदा राशन कार्ड का उपयोग करना होगा। भारतीय बधिर क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित पहली अंडर 19 टी ट्वेंटी राष्ट्रीय क्रिकेट चैंपियनशिप का खिताब किस टीम ने जीता है? सही जवाब है option number D, Andhra Pradesh. Gujarat को पांच विकेट से हराकर आंध्र प्रदेश ने बधिरों की पहली अंडर 19 टी ट्वेंटी राष्ट्रीय क्रिकेट चैंपियनशिप अपने नाम किया। टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला करते हुए आंध्र प्रदेश के गेंदबाजों ने गुजरात को मात्र संतानवे रनों पर रोक दिया था। 16 से 19 जून तक आयोजित चार दिवसीय टूर्नामेंट में देश भर की टीमों ने प्रतिष्ठित टी ट्वेंटी चैंपियनशिप खिताब के लिए प्रतिस्पर्धा की थी। हाल ही में संपन्न एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप की पदक तालिका में शीर्ष स्थान किस देश ने हासिल किया? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, जापान ने। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर खेल परिसर में आयोजित इकतालीसवीं सीनियर और अट्ठाईसवीं जूनियर एशियन ट्रैक और दसवीं पैरा ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में जापान ने कुल 27 पदक अपने नाम किए, जिसमें 18 स्वर्ण पदक, 7 रजत पदक और 2 कांस्य पदक था और पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया। दूसरे नंबर पर दक्षिण कोरिया रहा और तीसरे नंबर पर कजाकिस्तान। भारतीय साइकिलिंग टीम ने भी चैंपियनशिप में कुल 23 पदक जीता और यह भारतीय साइकिलिंग दल का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है, जिसमें 2 स्वर्ण पदक, 6 रजत पदक और 15 कांस्य पदक शामिल है। किस देश ने हाल ही में नूरी रॉकेट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण कोरिया। 3 चरणों वाले नूरी रॉकेट ने एक दक्षिणी आइलैंड पर दक्षिण कोरियाई स्पेस लॉन्च फैसिलिटी से 435 मील की लक्ष्य ऊंचाई पर एक कार्यरत परफॉर्मेंस वेरिफिकेशन उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। इस प्रक्षेपण ने दक्षिण कोरिया को अंतरिक्ष में उपग्रह स्थापित करने वाला दुनिया का 10वां देश बना दिया है। यह दक्षिण कोरिया का नूरी रॉकेट का दूसरा प्रक्षेपण था। अक्षय ऊर्जा से जरूरतें पूरी करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई दिल्ली। यहाँ पर केवल जल या सौर ऊर्जा इस्तेमाल की जा रही है। यह एयरपोर्ट पर 2030 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य पाने की दिशा में बड़ा कदम है। हवाई अड्डे की कुल बिजली की 6% ऊर्जा एयर साइड और कार्गो टर्मिनल की छतों पर लगे सोलर पैनल से होती है, जबकि शेष 94% ऊर्जा वाटर एनर्जी यानी जल ऊर्जा से मिलती है। फिनलैंड में चल रहे कुओर्ताने गेम्स 2022 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, स्वर्ण पदक। नीरज चोपड़ा ने मुकाबले में शानदार प्रदर्शन करते हुए छियासी दशमलव छह नौ मीटर का थ्रो फेंककर पहले स्थान पर कब्जा जमाया। कैरेबियन देश त्रिनिदाद एंड टोबैगो के केशौरन वालकॉट ने छियासी दशमलव छह चार का थ्रो फेंक कर दूसरा स्थान हासिल किया, जबकि तीसरा स्थान मिला है ग्रेनेडा के एंडरसन पीटर्स को। नीरज चोपड़ा हरियाणा के पानीपत के रहने वाले हैं, जिन्होंने ओलंपिक में भी स्वर्ण पदक जीता था। भारत गौरव योजना के तहत भारत की पहली निजी ट्रेन कहां से कहां तक के लिए शुरू की गई है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कोयम्बटूर से शिरडी तक। नवंबर 2021 में शुरू की गई इस योजना के तहत अब ट्रेनों में पर्यटन के लिए तीसरा अनुभाग स्थापित किया जाएगा। अब तक रेलवे के पास मात्र दो ही अनुभाग थे, यात्री अनुभाग और माल अनुभाग। ये नियमित ट्रेनें नहीं हैं जो एक समय सारणी के अनुसार चलेंगी, बल्कि आईआरसीटीसी द्वारा चलाई जा रही रामायण एक्सप्रेस की तर्ज पर संचालित की जाएंगी। 14 जून को ये भारत गौरव ट्रेन कोयम्बटूर उत्तर से चली और 16 जून को साईनगर शिरडी पहुंची। भारत गौरव ट्रेन केंद्र सरकार के डोमेस्टिक टूरिज्म के प्रमोशन के लिए चलाए जा रहे अभियान देखो अपना देश के तहत की गई पहल है। हाल ही में चर्चा में रहा थेरू मरुस्थल किस राज्य में स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, तमिलनाडु। यह तमिलनाडु राज्य में स्थित एक छोटा सा रेगिस्तान है जिसमें लाल रेत के टीले हैं और यह थूथुकुडी जिले तक ही सीमित है। लाल टीलों को तमिल में थेरी कहा जाता है, इसीलिए इसका नाम थेरू मरुस्थल हो गया है। इनमें क्वाटरनरी युग यानी 2.6 मिलियन वर्ष पहले शुरू की गई तलछट शामिल है और समुद्री निक्षेप से ये बने हैं। इसमें बहुत कम पानी और पोषक तत्व धारण क्षमता है। न्यूज में क्यों है? थेरी मरुस्थल के निर्माण के संबंध में कुछ सिद्धांतों पर बहस हो रही है, जिनमें से सबसे विश्वसनीय दक्षिण पश्चिम मानसूनी हवाओं की भूमिका है। टाइफाइड बुखार निम्न में से किसके कारण होता है? सही जवाब है option number D, bacteria. Typhoid बुखार एक जानलेवा संक्रमण है जो साल्मोनेला एंटरिका सरोवर टाइफी, आमतौर पर एक साल्मोनेला टाइफी के रूप में कहा जाता है, जो कि एक बैक्टीरिया है जो केवल मनुष्यों द्वारा संक्रमित किया जाता है। अभी तक कोई अन्य पशुवाहक नहीं मिला है। न्यूज में क्यों है? द लैंसेट माइक्रो जर्नल में प्रकाशित अध्ययन के अनुसार टाइफाइड बुखार का कारण बनने वाले बैक्टीरिया व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले एंटीबायोटिक औषधियों के प्रति अधिक प्रतिरोधी होते जा रहे हैं, जो कि बहुत ही खतरनाक स्थिति है। टाइफाइड बुखार मल मौखिक मार्ग से दूषित भोजन या जल के अंतर्ग्रहण के माध्यम से फैलता है। तो दवाओं के प्रति प्रतिरोधी होने का मतलब ये हो गया कि दवाओं का असर बहुत ही कम हो जाएगा। दोस्तों, जैसा कि बताया गया है, इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ और इस वीडियो लेक्चर का इंग्लिश एडिशन और साथ में इंग्लिश में ही फुल डिस्क्रिप्शन के साथ PDF आपको MPN Academy App पर प्राप्त होगा। दोस्तों, इन पीडीएफ के सहारे आप इस वीडियो लेक्चर को आसानी से पाँच से छः मिनट में रिवाइज कर पाएंगे, जिससे आपका बहुत सारा समय बचेगा, जिसे आप स्टैटिक पोर्शन पर लगा सकते हैं। दोस्तों, MPN Academy App का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन्ड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए अंतिम प्रश्न को हल करते हैं। किस भारतीय खिलाड़ी ने थाईलैंड के पटाया में एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप में लड़कियों के अंडर 15 वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, अनाहत सिंह। चौदह वर्षीय अनाहत ने फाइनल में हांगकांग की क्वांग एना को तीन शून्य से हराकर शीर्ष स्थान हासिल किया। ये टूर्नामेंट में एक भी गेम गंवाए बिना फाइनल में पहुंची थी। ये इस साल के अंत में फ्रांस के नैन्सी में विश्व जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे कम उम्र की खिलाड़ी होंगी। दोस्तों, इसी के साथ साप्ताहिक करंट अफेयर टेस्ट सीरीज के इस संस्करण को समाप्त करने की आपसे इजाज़त चाहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. All the best for your exam preparation.